अपडेट के साथ हमारे संवाददाता रजनीश कुमार लाइव जुड़ गए। रजनीश, देखिए तारीख में लगातार बदलाव हो रहे थे, दो बार तारीखों में बदलाव हुआ, लेकिन अब जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि कल दोपहर 12 बजे के बाद रिजल्ट जारी हुआ, क्या कुछ अधिक जानकारी?
देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने अब तक किसी प्रकार की आधिकारिक रूप से घोषणा नहीं की है, लेकिन हमारे पास जो खबरें आ रही है सूत्रों के हवाले से, ये खबर है कि कल दोपहर 12 बजे के बाद हर हाल में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति मैट्रिक का रिजल्ट जारी करने वाला है। यानी बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी कल रिजल्ट जारी करेंगे, साथ ही अपर मुख्य सचिव संजय कुमार भी मौजूद रहेंगे। बता दें आपको कि पिछले चार दिनों से लगातार कयास लगाए जा रहे थे कि रिजल्ट कब जारी होगा और रिजल्ट पर कहिए तो एक तरह से अब जो संशय है वो खत्म होने वाला है, क्योंकि अब महज 24 घंटे के भीतर जो है अब रिजल्ट जारी होने वाला है, क्योंकि 16 लाख परीक्षार्थी जो है लगभग शामिल हुए थे परीक्षा में। और बता दें आपको कि बीच में मोतिहारी के 25 परीक्षा केंद्रों पर पुनर्परीक्षा की वजह से रिजल्ट में देरी हुई है। हालाँकि बोर्ड का प्रयास था कि 25 मार्च तक हर हाल में रिजल्ट जारी करना, लेकिन बीच में पुनर्परीक्षा की वजह से जो पुनर्मूल्यांकन है उसके साथ साथ टॉपर्स वेरिफिकेशन है उसमें देरी हुई है, जिसके चलते जो है रिजल्ट में देरी हुई है। लेकिन फिर से एक बार बिहार बोर्ड जो है अपना इतिहास फिर से बदलने वाला है और जो पिछला रिकॉर्ड है उसे भी तोड़ने वाला है। पूरे देश में फिर से मैट्रिक के मामले में भी बिहार बोर्ड पहला बोर्ड होगा जो सबसे पहले रिजल्ट जारी करेगा। इससे पिछले साल बता दें आपको, कोरोना काल में भी 5 अप्रैल को बिहार बोर्ड ने नया कीर्तिमान स्थापित किया था मैट्रिक का रिजल्ट जारी करके। इससे पहले आपने देखा कि 16 मार्च को ही जो है इंटर का रिजल्ट जारी कर दिया था। तो निश्चित रूप से एक नया जहां रिकॉर्ड टूटेगा, वहीं यह खबर आ रही है सूत्रों के हवाले से कि फिर से एक बार सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय का डंका बजने वाला है, क्योंकि सबसे ज्यादा जो टॉपर्स की सूची में शामिल हुए हैं वो सिमुलतल्ला के आवासीय विद्यालय के छात्र हैं, जिनको मौका दिया गया था और इस बार भी रिजल्ट बेहतर होने की संभावना जताई गई है। हालांकि अब तक बिहार बोर्ड की तरफ से रिजल्ट को लेकर कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी जा रही है, लेकिन उम्मीद ये जताई जा रही है कि आज रात तक बिहार बोर्ड की तरफ से रिलीज जारी होगा कि रिजल्ट कल जारी होने वाला है। जी रंजना।
वाकई रजनीश, देखिए अभी आधिकारिक पुष्टि तो नहीं हुई है, लेकिन लगातार तारीख में बदलाव और आज जो ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है, उसके बाद क्या कुछ तैयारी आपको बोर्ड की तरफ से आ, कुछ जानकारी मिल पाई है कि अभी कुछ बोर्ड की तरफ से तैयारी की गई है इसे लेकर?
देखिए, बिहार बोर्ड में जो पूरी प्रणाली है, यानी जो पूरा सिस्टम है, वो पिछले बार की तुलना में अगर कहेंगे तीन चार साल पहले की तुलना में बदल चुका है। यानी अब जो आईटी सेक्शन है वो पूरी तैयारी में जुटा हुआ रहता है और आईटी ने पूरी तैयारी कर ली है कि रिजल्ट को फुल प्रूफ किया गया है, यानी किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी नहीं हो, इसको लेकर दोबारा जो है एक तरह से कहिए कई दफे उसकी जांच की गई है। और खासकर टॉपर्स वेरिफिकेशन जो है पिछले 2017-18 से ये शुरुआत की गई है और इसके माध्यम से ये हो रहा है कि जो टॉपर्स हैं उनमें कोई गड़बड़ी नहीं हो, बाद में कोई सवाल जवाब नहीं हो। इसको लेकर बिहार बोर्ड पूरी तरह से एक तरह से कहिए लिटमस टेस्ट करने के बाद रिजल्ट जारी करता है। और बता दें आपको कि सीडी जो है चेयरमैन आनंद किशोर के हाथ में सौंप दी गई है, यानी जो सूत्र हमारा है वो बता रहा है कि रिजल्ट में अब कहीं से कोई देरी होने वाली नहीं है। बस चेयरमैन आनंद किशोर रिलीज जारी करेंगे कि कल कितने बजे रिजल्ट जारी होना है। जी।
चलिए रजनीश, इन तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।